श्री ram mandir पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भले ही टल चुकी हो, लेकिन सियासत जारी है और इसकी वजह से अगले साल लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और हर कोई मंदिर के मुद्दे के जरिए सियासी माइलेज हासिल करना चाहता है। ram mandir निर्माण को लेकर संघ बार बार अल्टीमेटम देता रहा है और संघ सरकार पर अब दबाव बना रहा है। कहा गया है कि वो कह रहा है कि जमीन का अधिग्रहण कर मंदिर का निर्माण कराया जाए। वहीं बीजेपी अब कोर्ट का इंतजार करने के बजाय संसद के जरिए कानून बनाकर मंदिर निर्माण करना चाहती है। कांग्रेस मंदिर के मामले पर कंफ्यूज दिख रही है। राहुल गांधी मंदिर के सवाल पर चुप्पी साध लेते हैं। हालांकि कांग्रेस का आधिकारिक रुख यही दिखता है कि उसे कोर्ट के फैसले का इंतजार करना है और वही उसके लिए मान्य होगा। इस पर बातचीत करने के लिए राजीव रंजन हमारे साथ जुड़ रहे हैं मुंबई से, जहां पे rss की बैठक चल रही है, आखिरी दिन है उसका आज। और हमारे साथ रविंद्र जुड़ रहे हैं विजय चौक से। सबसे पहले राजीव, आप ये बताइए कितनी देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और क्या कुछ इसमें से निकलेगा?
देखिए, महज कुछ देर में इसी कमरे में प्रेस कॉन्फ्रेंस होना, जिसमें भैया जी जोशी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करेंगे। हालांकि जो ताज़ा तरीन मामले में बता दूं, जो अभी तक का घटनाक्रम है, जिसमें amit shah यहां से मीटिंग से निकल चुके हैं। दो सुझाव दिए गए हैं rss की तरफ से, या तो विंटर सेशन में अध्यादेश लाया जाए, दूसरा या जमीन अधिग्रहण करके मंदिर निर्माण कार्य शुरू किया जाए। यानी ये एक कदम आगे कहा जा सकता है। जिस तरीके से rss के लगभग मीटिंग के दौरान लगभग 8 लोगों की मीटिंग थी, जिसमें Mohan Bhagwat, amit shah और बाकी लोग जो शीर्षस्थ पदाधिकारी हैं, उन लोगों की मीटिंग के साथ amit shah यहाँ से निकले हुए हैं। और इसके बाद ये तय हुआ है कि दो जो सुझाव दिए गए हैं rss की तरफ से कि विंटर सेशन या जमीन अधिग्रहण किया जाए। जमीन अधिग्रहण की जो तत्काल बात कही गई है कि जिस तरीके से 2019 में निर्माण कार्य शुरू होना है, उसलिए कि निर्माण कार्य शुरू होने से पहले जमीन अधिग्रहण की बात पहले भी rss के नेताओं के जरिए कही जा चुकी है कि जमीन अधिग्रहण किया जाए।
जी
1994 की जो हवाला दिया गया है, जो नियमों के और जो फैसले का हवाला दिया गया है, इसके बाद ये कहा गया था कि विवाद सुलझ चुका है, केवल और केवल अब जमीन अधिग्रहण करे सरकार और इस पर काम कार्रवाई शुरू कर दे।
जी, अब इस पर बिल्कुल, अब इस पर बीजेपी का क्या रुख रहने वाला है?
जिस तरीके से amit shah की जी नंदिता।
जी राजीव, रविंद्र आपसे मैं जानना चाहती हूँ, वैसे तो बहुत दबाव पड़ रहा है, ये अल्टीमेटम के तौर पे इसको देखा जाए कि भाई दो ही रास्ते, अध्यादेश लाओ या फिर जमीन अधिग्रहण करो, क्या रुख बीजेपी का रहेगा?
देखिए, अध्यादेश हो या जमीन अधिग्रहण, दोनों का एक ही मतलब होगा। अध्यादेश भी लाया जाएगा तो जमीन अधिग्रहण के लिए होगा, कानून भी बनता है अगर विंटर सेशन में तो भी जमीन अधिग्रहण को लेकर होगा। एक मूल बात बताना होगा कि लगभग 67 एकड़ जो जमीन है, पूरा टोटल एरिया है, उसमें से मात्र 2.77 एकड़ ही डिस्प्यूटेड है। बाकी जो जमीन है वो सुप्रीम कोर्ट या कोर्ट ने कहा है कि हमारी अनुमति के बिना इसे रिलीज न किया जाए, लेकिन मूल जो है 2.77 एकड़ है, उसमें से एक तिहाई, एक तिहाई दो लगभग हिंदुओं के पास है और एक तिहाई सुन्नी वक्फ बोर्ड के पास है। लेकिन मंदिर बनेगा तो पूरे में बनेगा, इसलिए जमीन अधिग्रहण करना पड़ेगा पूरे का, ये एक मूल बात है। अब ऑर्डिनेंस लाते हैं तो विंटर सेशन में उसे कानून के शक्ल देना पड़ेगा। विंटर सेशन के बाद अगर ऑर्डिनेंस लाते हैं तो फिर एक मैसेज जा सकता है। लेकिन एक बात और गौर करने वाली होगी कि अगर राकेश सिन्हा संघ के आइडियोलॉजी माने जाते हैं, बीजेपी के राज्यसभा सांसद है, वो कहें कि निजी विधेयक हम लेकर आते हैं। सरकार ये भी देखने की कोशिश करेगी कि निजी विधेयक अगर लाते हैं तो उसका क्या हसर होता है, कौन कौन सी पार्टियां सपोर्ट करती है। बीजेपी तो चाहती है कि इस मुद्दे पर कांग्रेस को एक्सपोज किया जाए, क्योंकि बीजेपी के साफ तौर पर कहना कि 1994 में पीवी नरसिम्हा राव जब अध्यक्ष भी थे और प्रधानमंत्री, तो उन्होंने आश्वासन दिया था कि अगर वहां पर जमीन के नीचे एएसआई खुदाई में अगर मंदिर का अवशेष मिलता है तो कांग्रेस उसका सपोर्ट करेगी।
जी जी
क्या कांग्रेस नरसिम्हा राव से अलग है, राहुल गांधी की कांग्रेस?
बिल्कुल
ये देखने वाली बात होगी।
बिल्कुल, नजर इस पर हमारी लगातार बनी हुई है। शुक्रिया आप दोनों का ये जानकारी देने के लिए।